नेट इंटरेस्ट इनकम का आंकड़ा ऑलमोस्ट बीस परसेंट के अपमूव्स यहाँ पर नजर आया। मुनाफे के फ्रंट पर भी हमने बढ़त देखी है, सालाना आधार पर करीब नब्बे परसेंट के, तिमाही आधार पर पच्चीस परसेंट की। ग्रोथ ट्रिगर्स क्या है, आगे की रणनीति क्या है, समझते हैं। आइए Canara Bank के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर Brij Mohan Sharma से जुड़ते हैं। मिस्टर शर्मा, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। अच्छे नतीजे पेश किए जिसके लिए आपको ढेरों शुभकामनाएं। और सबसे पहले मैं आपके लोन ग्रोथ को लेकर और डिपॉजिट ग्रोथ को लेकर ट्रेंड्स जो हैं और चैलेंजेस जो हैं उन्हें समझना चाहूंगी।
Thank you. Thank you. सबसे पहले तो मैं Canara Bank की तरफ से आपके चैनल के परिवार को और सभी देशवासियों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं। जहां तक Canara Bank के डिपॉजिट और लोन्स की बात है तो Canara Bank लगातार क्वार्टर टू क्वार्टर कंटिन्यूस और कंसिस्टेंट ग्रोथ दे रहा है। हमारा जो नेट प्रॉफिट है इस क्वार्टर का वो दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस करोड़ है, जो कि नवासी पॉइंट चार दो परसेंट ग्रोथ दिखा रहा है। और हमारा ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है वो छह हज़ार नौ सौ पाँच करोड़ है, जो कि Y O Y तेईस पॉइंट दो दो परसेंट का ग्रोथ दिखा रहा है। इसके साथ ही यदि देखें तो लास्ट ईयर हमने नौ हज़ार करोड़ का कैपिटल रेज किया था और इस फाइनेंशियल ईयर में हम छह हज़ार करोड़ का कैपिटल रेज कर चुके हैं, तीन हज़ार करोड़ का कैपिटल और रेज करेंगे। इस कारण से हम अपने इंटरनल अक्रूअल्स और कैपिटल रेजिंग पोटेंशियल की वजह से हमारा जो सी आर आर है, कैपिटल रेशो जो है, वो आज सोलह पॉइंट पाँच एक परसेंट है, जो कि बैंकिंग इंडस्ट्री में वन ऑफ the best है। और वाई ओ वाई इसमें हमारा दो सौ चौवन बी पी एस का ग्रोथ है। जहां तक क्रेडिट का क्रेडिट का संबंध है, Credit Growth के साथ साथ हम एसेट क्वालिटी के ऊपर भी ध्यान रख रहे हैं। हमारा वाई ओ वाई जो Credit Growth है वो बीस परसेंट है और हमने अपने क्रेडिट पोर्टफोलियो को वेल डाइवर्सिफाई कर रखा है। पचपन परसेंट रैम क्रेडिट है और पैंतालीस परसेंट कॉर्पोरेट क्रेडिट है और हम इस रेशो को आने वाले टाइम में मेंटेन करेंगे। इसके साथ हमने क्वार्टर टू क्वार्टर हमारा रिजोल्यूशन है कि हम हर क्वार्टर में अपनी रिकवरी को अपने स्लिपेज से ज्यादा रखेंगे, जिसकी वजह से हर क्वार्टर में हमारा जो एन पी ए का लेवल है वो कंसिस्टेंटली डाउन होता जा रहा है। इस क्वार्टर में भी हमारा जो ग्रॉस एन पी ए है वो छह पॉइंट तीन सात परसेंट है और नेट एन पी ए जो है वो दो पॉइंट एक नौ परसेंट है, जबकि हमारा मार्च तेईस का जो गाइडेंस नोट है वो ग्रॉस एन पी ए का छह परसेंट है और नेट एन पी ए का जो है वो दो परसेंट है। तो हमें पूरा विश्वास है कि हम वेल बिफोर मार्च तेईस हम अपना ग्रॉस N P A below six percent और नेट एन पी ए जो है वो बिलो टू परसेंट रखेंगे। और हमारा जो पी सी आर है वो भी लगातार बढ़ रहा है और आज की डेट में हमारा जो पी सी आर है वो पचासी पॉइंट तीन छह परसेंट है।
इस प्रकार हम अपनी एसेट क्वालिटी को भी मेंटेन कर रहे हैं। ना केवल एन पी ए के ऊपर हमारा अटैक है, बल्कि जो हमारा एस एम ए है, फाइव करोड़ एंड अबव का एस एम ए जो है वो zero point nine seven percent है और जो S M A one and two है वो केवल zero point four seven percent है। इसके साथ साथ हमने जो अपना कॉर्पोरेट क्रेडिट है उसकी क्वालिटी को भी मेंटेन कर रखा है। जो हमारा पच्चीस करोड़ से ऊपर का जो क्रेडिट पोर्टफोलियो है उसके अंदर A rated and above account seventy seven percent है और जो हमारा एन बी एफ सी के अंदर एक्सपोजर है उसमें ए रेटेड एंड अबव जो है वो अट्ठानवे परसेंट है। तो आप वेल एज्यूम कर सकते हैं कि आने वाले टाइम में हमारा क्रेडिट का डायरेक्शन और क्रेडिट का जो ग्रोथ है दोनों बहुत ही अच्छा रहने वाला है। और जहां तक Canara Bank के साथ साथ Canara Bank की चौदह सब्सिडरीज और आर आर बी हैं, उन्होंने भी इस क्वार्टर में नौ सौ चौवालीस पॉइंट दो पाँच करोड़ का नेट प्रॉफिट कमाया है। और इसके साथ हमारे जितने भी मैंडेटेड प्रायोरिटी सेक्टर के टारगेट हैं उनको भी हमने सरपास किया है। तो meaning there by Canara Bank का जो ग्रोथ ट्रेंड है वो बहुत ही प्रोग्रेसिव है।
शर्मा जी, बहुत शानदार आपने पूरा ब्यौरा दिया अपने क्वार्टर का और ट्रैजेक्टरी का। जाने से पहले आपका स्टॉक जो है वो तीन साल के हाईएस्ट लेवल्स पे है। क्लियरली बैंक के ऑफिशियल्स जो काम कर रहे हैं, बाजार उसको पसंद कर रहा है। आज भी चार पाँच परसेंट ऊपर है। जाने से पहले ये बताते जाएं, अगर हम तीन चार क्वार्टर्स की बात करें, आपकी लोन बुक ग्रोथ का कॉम्पोजिशन क्या होगा? क्या कैपेक्स रिक्वायरमेंट्स शुरू हो गई हैं, एम एस एम ई के लोन की इंक्वायरियां भी आ गई, क्योंकि रिटेल तो बहुत अच्छा चल रहा था अब तक। और दूसरा, रिकवरीज का रन रेट क्या रहेगा? ये दो बातें बताते हुए जाएं।
हमारा जो रिकवरी है उसका जो हमारी कलेक्शन एफिशिएंसी है मोर देन नाइन्टी परसेंट है और कॉर्पोरेट क्रेडिट में हमारी जो कलेक्शन एफिशिएंसी है निन्यानवे परसेंट से ऊपर है। तो हमारा कलेक्शन एफिशिएंसी बेटर रहेगा। थोड़ा चैलेंज हमारे को स्मॉल बोरोवर अकाउंट्स में है, पर्टिकुलरली एस एम ई के अंदर और एग्रीकल्चर के अंदर स्मॉल बोरोवर अकाउंट है, वहां पर हमारा थोड़ा चैलेंज है, थोड़ा कंसर्न है। वो हम उसके लिए कनेक्ट टू कलेक्ट कैंप लगा रहे हैं pan India connect to collect, जहां पर ब्रांची जहां पर S M A more than twenty percent है या S M A more than ten percent है in the small borrower accounts, वहां पर हम पैन इंडिया पे कनेक्ट टू कलेक्ट कैंप लगा के जो हमारे बोरोवर हैं एस एम ए टू के, एस एम ए वन के, उनके साथ हम फिजिकली पर्सनल कंटेक्ट कर रहे हैं, जो कि कोविड की वजह से नहीं हो पा रहा था। तो मुझे लगता है आने वाले टू क्वार्टर्स के अंदर हम अपना जो ये चैलेंज है S M A small borrower accounts के अंदर, उसको भी हम अरेस्ट कर पाएंगे।
Brij Mohan ji, आपका बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, सवालों के जवाब देने के लिए और आने वाले क्वार्टर्स के लिए आपको शुभकामनाएं। करीब साढ़े तीन परसेंट की तेजी के साथ इस वक्त हम देख रहे हैं Canara Bank के स्टॉक में इस वक्त कामकाज दो सौ अड़सठ के लेवल्स पर almost at day high stock trade करता हुआ। लेकिन अजय, इस वक्त बाजार में भी हम देख रहे हैं अच्छी तेजी है और आज का दिन ही शुरुआत काफी अच्छी हुई है, एक्शन पैक सेशन की शुरुआत हुई है,
बिल्कुल, बाजार का मुहूर्त तो ऑलरेडी बन गया है। बैंक निफ्टी देखिए ऑलमोस्ट।
बन गया है।